हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं डिफेक्ट्स इन कास्टिंग। तो डिफेक्ट्स अलग-अलग होते हैं, कास्टिंग जब भी आप करते हो तो अलग-अलग डिफेक्ट्स आते हैं। तो मैंने कोशिश की है इनको इजी बनाने की। तो यहाँ पे मैंने अलग-अलग कैटेगराइज कर दिया है, ठीक है। कास्टिंग की प्रोसेस बेसिक जो है वो अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो आपको ऊपर लिंक दे रहा हूँ, वहां पे क्लिक करके आप पहले देख लें कि कास्टिंग होती क्या है, तब आपको ये ईजी समझ आ जाएगा। अब देखिए हमने करना क्या होता है कि हमारे पास यहाँ पे मान लेते हैं कि यहाँ पे मेरे पास एक मोल्ड है, यहाँ पे है, ओके, और ये सारा यहाँ पे सैंड है। इसमें हमने पहले क्या करना होता है, सैंड डालना है, तो ये सारा सैंड है। उसके बाद हम क्या करते हैं, पैटर्न डाल देते हैं इसके अंदर। अब जब पैटर्न डालेंगे और उसको निकालेंगे तो यहाँ पे कैविटी बन जाएगी, ओके, इजी कैविटी बन जाएगी। और ये कैविटी के अंदर हम क्या करेंगे, मोल्टन मेटल डालेंगे, यहाँ पे मोल्टन मेटल डालेंगे। तो जब ये ठंडा होगा, ठंडा होने के बाद ये क्या बन जाएगा हमारे पास, कास्टिंग प्रोडक्ट बन जाएगा। अब इन सारी चीजों में हमारे पास कोई ना कोई डिफेक्ट्स आ जाते हैं, डिफेक्ट्स आ जाते हैं तो वो हमने पढ़ने हैं। तो सबसे पहले क्या है, गैस ट्रैप्ड। गैस ट्रैप्ड का मतलब क्या है, ये देखिए हमने यहाँ पे मोल्टन मेटल डाला है। अब जब मोल्टन मेटल डालेंगे तो उसके अंदर गैसेस इन्वॉल्व हैं, बहुत सारी गैसेस हैं जो उसमें कुछ तो घुलनशील होती हैं, जैसे हम हिंदी में बोलते हैं, ठीक है, कुछ नहीं हो पाती, ठीक है, कुछ इन, इसके अंदर ही आ जाती हैं, डिसॉल्व होती है, कुछ नहीं हो पाती। तो जब वो नहीं हो पाती तो यहाँ पे गैस कहीं ना कहीं ट्रैप हो जाती है। जब सॉलिडिफिकेशन होता है मेटल का तो वहां गैस ट्रैप हो जाती है। गैस ट्रैप होने से होगा क्या, आपका जो आ, मेरे पास प्रोडक्ट है, ये ऐसे प्रोडक्ट है, ये बाहर से मान लो कि बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन अंदर इसके कहीं ना कहीं गैस ट्रैप हो रखी है, उसके कारण काफी प्रॉब्लम्स आ सकती है, वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे। सॉलिडिफिकेशन ऑफ मेटल, मेटल जब ठंडा होता है, अब हमने यहाँ पे मेटल डालना है, मेटल बहुत ज्यादा गर्म है, मोल्टन मेटल है, जब ये धीरे धीरे ठंडा होगा तो उस चीज में प्रॉब्लम्स आ सकती है, वो पढ़ेंगे। सैंड, यहाँ पे जो सैंड है हमारे पास, यहाँ देखिए एक और चीज, ये हमारे पास नीचे वाला पार्ट है, मान लो ड्रैग, एक उसके ऊपर आता है कोप। तो इनके सैंड को रैमिंग करने में या सैंड यहाँ पे मिक्स हो गया कहीं पे, उसके कारण प्रॉब्लम्स हो सकती है, वो हम इसमें पढ़ेंगे। और लास्ट है मोल्ड मेकिंग प्रॉब्लम्स, तो मोल्ड जब बना रहे हो तो तब प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक है। तो कैटेगराइज करने से इजी हो जाएगा आपके लिए। तो काफी अलग-अलग डेफिनेशंस हैं, वो सारी पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास है गैस ट्रैप्ड। गैस अगर ट्रैप हो जाए तो सबसे पहले इसका आता है ब्लो होल्स। तो नाम सुनिए, ब्लो होल्स, होल्स तैयार हो गए, ब्लो होल्स तैयार हो गए। तो इसकी थोड़ी डेफिनेशन देख लो आप। The spherical flattened और elongated cavities present inside the casting are called blow holes. The blow holes appears in the body of the castings The cavities present on the surface of casting are called open blow. तो देखिए हमारे पास क्या हुआ कि जब इसको ठंडा किया तो इसके अंदर कहीं ना कहीं क्या हुआ, गैस ट्रैप होगी। अब ये जो गैस ट्रैप हुई ना, मान लो कि ये कास्टिंग आपने इस तरह से तैयार कर दी, इस तरह से तैयार कर दी, ठीक है, तो इस तरह से तैयार होने से यहां पर इसके अंदर कहीं पे, अंदर कहीं पे गैस ट्रैप होगी और वो अंदर गैस ट्रैप होने के कारण वहां पे, अ, हमारे पास मेटल नहीं जा पाया। तो ये अंदर जो है ना होल बड़ा ही खतरनाक है। जो बाहर दिख रहा है ना वो, वो बाहर दिखेगा ऊपर सरफेस पे, जो सामने सामने दिख जाए उसको हम कहेंगे ओपन ब्लो। लेकिन अगर उसके अंदर है, ठीक है, तो वो क्या हो गया हमारे पास ब्लो होल्स अंदर हैं तो दिखेंगे नहीं। अगर आपकी अच्छी, अ, टेस्टिंग है, टेक्निक है, काफ़ी अच्छी कंपनी की चीज़ ले रहे हो, वहाँ पे अच्छी टेक्निक है, उन्होंने टेस्टिंग कर रखा है तो अच्छी बात है। नहीं तो अगर छिपा हुआ अंदर कहीं होल है, वो धीरे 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 उस कास्टिंग को तोड़ना शुरू कर देगा, तो आपको पता भी नहीं चलेगा और अंदर उसके अंदर होल होने के कारण वो धीरे धीरे उसको खत्म कर देगा, ठीक है। ये होता है हमारे पास ब्लो होल्स। तो ये क्या है हमारे पास, वही गैसेस ट्रैप। तो स्टार्टिंग में ये वाला इसके, और मैं कोशिश करूंगा अलग-अलग आपको इसकी वीडियोस दे दूंगा हर किसी की, क्योंकि इसमें काफ़ी, अ, प्रॉब्लम की क्यों होती है और हम उसकी रेमेडीज़ कैसे। अभी मैं एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूं आपको ताकि आपको इजी वे से समझ आ सके। अब अगला क्या है, पोरोसिटी। तो पोरोसिटी देख लेते हैं हमारे पास क्या है। This indicates very small holes uniformly dispersed throughout the casting. When the blowholes remain present, they occur in large number and fairly uniformly dispersed over the surface. तो ये देखिए पोरोसिटी क्या है हमारे पास कि बहुत ज़्यादा जब होल्स तैयार हो जाएं, बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे ज़्यादा होल्स तैयार हो जाएं, ठीक है, तो ये है वही ब्लो होल्स की तरह, लेकिन ब्लो होल एक हो सकता है, दो हो सकता है, लेकिन ये ज़्यादा नंबर्स में आ जाए और सरफेस पे आपको साफ दिखना शुरू हो जाए, ये सरफेस पे साफ दिखना शुरू हो जाएगा कि ये पोरोसिटी आपको दिखेगी, ठीक है। ये प्रॉब्लम हो सकती है किसके कारण, गैस ट्रैप के कारण। नेक्स्ट है हमारे पास पिन होल्स। पिन होल्स क्या है, these are tiny blow holes either at the surface or just below the surface. These defects occur due to the gas dissolved in alloy. They are caused by hydrogen present in the molten metal. अब देखिए अगर इसमें, इसके अंदर हाइड्रोजन है, इस, इसके अंदर हमारे पास मोल्टन मेटल है, उसके अंदर हाइड्रोजन है, जब वो धीरे-धीरे ठंडा होता है ना तो वो हाइड्रोजन क्या है, वो डिसॉल्व नहीं हो पाती इसके अंदर। वो हाइड्रोजन, स्पेशली हाइड्रोजन की बात कर रहा है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दो हमारे पास, अ, ये गैसेस हैं जो ये प्रॉब्लम कर सकती हैं, तो पिन होल्स तैयार कर सकते हैं। तो है वही, लेकिन ये स्पेशली पिन होल वाला स्पेशली हमारे पास हाइड्रोजन के लिए हो गया।
तो ये स्पेशली जो है वो हाइड्रोजन के लिए या नाइट्रोजन गैस के लिए, ठीक है, ये हमारे पास स्पेशली है। तो हमें अगर पूछता है तो हमारे पास गैसेस का नाम पता होना चाहिए हमें, ठीक है। नेक्स्ट में चलते हैं सॉलिडिफिकेशन ऑफ मेटल्स। तो सॉलिडिफिकेशन ऑफ मेटल में कि धीरे धीरे जब ठंडा होना है तो क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो ये सबसे पहला हमारे पास है मिस रन। तो मिस रन क्या है हमारे पास, देखिए if the liquid metal is not heated properly and there is insufficient superheat, then the metal start freezing before reaching to, to the farthest point of the mold cavity. अब देखिए आपके पास यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे इस तरह से कोई पार्ट है, इस तरह से पार्ट है कोई, आपने यहाँ से मोल्टन मेटल डालना शुरू किया, अब धीरे धीरे जाएगा आगे, लेकिन वो अचानक से जल्दी जल्दी ठंडा होना शुरू हो गया और यहां पहुंचने से पहले पहले ही ठंडा हो गया। यहां पे हमें तो यहां तक चाहिए था, ठीक है, हमें तो यहां तक चाहिए था कि वो वहां तक पहुंचे, लेकिन वहां तक पहुंचा ही नहीं, ठीक है। रन जैसे हम कह देते हैं रन आउट हो गया, तो क्रीज तक पहुंचने से पहले पहले आपको आउट कर दिया, तो ये जहां तक पहुंचना था उससे पहले पहले ही उसको आउट कर दिया, वो रुक गया, सॉलिडिफिकेशन होगी उसकी, तो मिस रन हो गया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कोल्ड शट। तो कोल्ड शट क्या है, इसकी डेफिनेशन भी साथ साथ करते हैं। तो कोल्ड शट है for the casting having gates at two sides, the miss run may appear at the centre of the casting, this defect is called cold shut. अब देखिए इसमें क्या है कोल्ड शट में। कोल्ड शट में ये होगा कि हमारे पास मान लो कि थोड़ी बड़ी कास्टिंग है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, तो ये दो गेट रख लेंगे इसके, एक गेट ये, एक गेट ये, और मैंने यहाँ कास्टिंग, यहाँ बड़ी कास्टिंग है तो इस कास्टिंग में मैंने पोर करना है मेटल को, यहाँ पे, यहाँ से आया और यहाँ से आया, दोनों आके यहाँ से बीच में जुड़ने थे यहाँ पे, लेकिन दोनों का ये ये देखिए ये मेटल आया इधर, इधर आया, इधर आया, लेकिन यहाँ आके बीच में कहीं पहले ही ये सॉलिडिफाई हो गए, सॉलिडिफाई हो गए और ये आपस में पूरे मैच नहीं हो पाए, एक दूसरे में घुल नहीं पाए। मोल्टन मेटल एक दूसरे में घुलने की बजाय पहले ही क्या हो गया, वो वो पहले ही सॉलिडिफाई हो गए। तो उसके कारण क्या हो जाएगा हमारे पास, कोल्ड शट। नेक्स्ट है हॉट टीयर। हॉट टीयर क्या है, a crack that is developed in a casting due to high residual stresses in is called hot tears. Hot tears are formed in the casting due to differential cooling rate and the low strength of the metal at high temperature. अब देखिए हॉट टीयर क्या है, हम नाम से समझे गर्म आंसू।
तो ये गर्म आंसू क्या है? देखिए हमारे पास जब इसमें जब यहाँ पे मोल्टन मेटल डालेंगे तो ये मोल्टन मेटल का अलग-अलग अगर, अ, रेट है, कूलिंग रेट है, किस तरह से है कि यहाँ पे आया कुछ एरिया तो यहाँ पे ये सारा सॉलिडिफाई हो गया इसमें, लेकिन कुछ पार्ट यहाँ पे मोल्टन मेटल का बीच में कहीं वो अभी नहीं हो पाया, ठीक है, कूलिंग उसकी अभी नहीं हो पाई, ठीक है, इस साइड हो गया उसकी कूलिंग, इस साइड होगी, बीच में कहीं छोटा छोटा पार्ट जो है वो कूल नहीं हो पाया, तो वो क्या बन गया, एक आंसू की तरह अलग से दिखना शुरू हो गया, ठीक है, बीच में कहीं रह गया और आंसू की तरह दिखना शुरू हो गया। ये क्या चीज है यार, ये, अ, कूल नहीं हो पाया, तो ये प्रॉब्लम आ सकती है, उसको हम कह देते हैं हॉट टीयर्स। इसमें लास्ट है हमारे पास श्रिंकेज कैविटी। अब श्रिंकेज कैविटी क्या है, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो इसका है the shrinkage cavity is caused by the liquid shrinkage occurring during the solidification of the casting. तो देखिए अब जब ये, अ, यहाँ पे श्रिंकेज कैविटी में क्या होगा कि आपने जब इसको, अ, यहाँ पे मोल्टन मेटल डाल दिया, मोल्टन मेटल डालने के बाद ये सॉलिडिफाई होगा, सॉलिडिफाई होगा तो धीरे-धीरे ये क्या करेगा, श्रिंक करेगा। श्रिंक होने के कारण अगर देखिए इसके लिए हमने क्या रखा होता है, राइजर रखा होता है कि अगर यहाँ पे सॉलिडिफाई होता है तो ऊपर से राइजर इसको मोल्टन मेटल दे देगा। लेकिन अगर ये राइजर आपने सही तरीके से नहीं बनाया, गेटिंग सही सिस्टम नहीं बनाया, तो आप क्या करोगे, यहां से जब ये सॉलिडिफाई होगा तो सॉलिडिफाई होने के कारण यहां से कहीं मान लो सॉलिडिफिकेशन इस तरह से होगी और ये श्रिंक कर गया, तो ये श्रिंकेज होने के कारण क्या होगा कि ये प्रॉब्लम सामने दिखेगी आपको, आपका जो कास्टिंग का फाइनल प्रोडक्ट है वो सही नहीं बनने वाला। तो ये क्या हो, होता है हमारे पास, श्रिंकेज कैविटी। नेक्स्ट है हमारे पास सैंड प्रॉब्लम्स, सैंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, सैंड से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, ठीक है। तो ये, अ, पार्ट वन है वीडियो का, तो पार्ट टू वीडियो में मैं आपको सैंड प्रॉब्लम से रिलेटेड कराऊंगा।